मालवा की माटी में जो इसकी पहचान है वो इसके रंग बिरंगी संस्किति की वज़े से है इसके मेले उन बाजारों की वज़े से है जिसने मालवा को एक विश्व में अलग से पहचान दिया है अहलिया देवी होलकर ने इसके सांस्कृतिक विरासत को पुरे वैश्विक तोर पे पहुचाया है। पुरे भारत के चार राजियों में लगबख 40 प्लस शाखाओं के साथ जिस तरह से काम कर रहे हैं यह कहीं नया पहचान है इंदौर के एजुकेशन हब के रुपने इस्टैबलिश होने के क्रम में तो यह जो जर्नी है इंदौर के एजुकेशन हब से निकलकर पुरे मध्यप 18 वर्ष पहले जब कॉटिल एक एडमी स्टार्ट किया गया था उसमें एक ही मनशा एक ही इक्षा थी कि स्ट्रेंट्स को एक छत के नीचे वह सारी सुविधायें उपलब्द कराई जाएं जो उनके लक्ष तक पहुंचने में सहायकों सहाचरीयों अब इस कोरोना काल के बा है कि हम सारे संगर्षों से निकलते हुए जैसे पहुंचे हैं इस संगर्ष को और बढ़ाया जाए क्योंने व्यवस्थाओं को वैसे ही स्टार्ट किया जाए और इस क्रम में थोड़ा पीछे जाते हुए हमने अपने फी स्ट्रक्शर को भी रिवाइस किया है कुछ समय के लिए ताकि जो स्ट्रेंट्स बाहर से आ रहे हैं क्योंकि इंदऊर एक ऐसा शाहर है जहां पूरे भारत बर से लोग आकर बसना चाहते हैं जहां हर स्ट्रिंट का सपना है कि इंद और में आकर पढ़ाई कर ले इस सपनों को पूरा करते हुए टीम कॉटिली ने अपने social responsibility के तार ये प्रयास किया है कि हम अपने 10 साल पुराने फीस को कुछ जिनों के आपके लिए offer के रूप में ला रहे हैं ताकि आप इस आर्थिक विवस्ता का फायदा उठाएं और अपने लक्ष तक पहुँचें कॉटिले की इस प्रयास साथ जुड़ने के लिए जितने भी contact numbers आपके सामने स्क्रीन पे आ रहे हैं वेबसाइट के links हैं इनसे जुड़िए और प्रयास कीजिए कि टीम कॉटिले जो प्रयास आपके लिए स्टार्ट किया है उस प्रयास में हम लक्ष तक पहुँचें हमारी शुब कामना है टीम कॉटिले सदत रूप से आपके महनत में आपके साथ है और ये विश्वास दिलाते हैं कि जो लेगेसी हमने आज से 18 साल पहले कायम की थी वो इस साल भी जारी रहेगी निरंतर रहेगी हमारी शुब कामना है